ମୋତେ ଭାବ ଦିଅ, ମୋତେ ଭକ୍ତି ଦିଅ, ଭାବ ଦିଅ, ମୋତେ ଭକ୍ତି ଦିଅ। कि भगवान कृष्ण की वाणी भगवत गीता जो है वो आप सुने और देखें, जिससे आप अपने जीवन को सुधार सकें, बना सकें और जीवन में वो अंतिम जो आपका जो मकसद है वो आप पा सकें।
ଗୀତା ହେଉଛି ଭଗବାନଙ୍କ ମୁଖ ନିଃସୃତ ବାଣୀ। ଯେତେବେଳେ ଧର୍ମକ୍ଷେତ୍ର କୁରୁକ୍ଷେତ୍ରରେ ନିତ ନିଜ ଆତ୍ମୀୟ ସ୍ୱଜନଙ୍କୁ ଦେଖି ଅର୍ଜୁନ ଯେତେବେଳେ ନିଜର ଗାଣ୍ଡିବକୁ ଫିଙ୍ଗି ଦେଇଥିଲେ, ସେତେବେଳେ ଅର୍ଜୁନଙ୍କୁ ବୁଝାଇବା ପାଇଁ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଗୀତା କଥା କହିଥିଲେ। ଏବଂ ଏହା ଫଳରେ ଯେତେବେଳେ ଏଇ ଯେଉଁ ଗୀତା, ଯେଉଁଟାକି ଅଠରଟି ଅଧ୍ୟାୟର ସାତଶହଟି ଶ୍ଲୋକ, ଯେତେବେଳେ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଅର୍ଜୁନଙ୍କୁ ବୁଝାଇଥିଲେ ଏବଂ ଏଇ ସବୁ ସବୁ ଶ୍ଲୋକ ଶୁଣିବା ପରେ ଅର୍ଜୁନ ଯୁଦ୍ଧ ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଥିଲେ। ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଆପଣ ଯାହା ଜାଣିଛନ୍ତି, ଏଇ ଯେଉଁ ଧର୍ମକ୍ଷେତ୍ରରେ ଯେଉଁ ଯୁଦ୍ଧଟି ହୋଇଥିଲା, ଏଥିରେ ପାଣ୍ଡବମାନଙ୍କର ବିଜୟ ହୋଇଥିଲା ଏବଂ ଧର୍ମର ବିଜୟ ହୋଇଥିଲା ଏବଂ ଅଧର୍ମର ପରାଜୟ ହୋଇଥିଲା। ତେବେ ଏଇ ଯେଉଁ ଗୀତ ଗୀତାର ରହିଛି ସାତଶହଟି ଶ୍ଲୋକ, ଏଇ ସାତଶହଟି ଯେଉଁ ଶ୍ଲୋକକୁ ସରଳ ଭାଷାରେ ହିନ୍ଦୀ ଭାଷାରେ ବ୍ୟାଖ୍ୟା କରିବା ସହ ଲୋକଙ୍କ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚାଇଛନ୍ତି। କେବଳ ଜଣେ କି ଦୁଇ ଜଣ ନୁହଁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପାଖାପାଖି ଛଅ କୋଟିରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଏଇ ଯେଉଁ ଗୀତାର ଶ୍ଲୋକ ଗୁଡ଼ିକୁ ସେ ଯେଉଁ ବ୍ୟାଖ୍ୟା କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ସରଳ ଭାଷାରେ ବୁଝାଇଛନ୍ତି, ସେ ତାହାକୁ ଶୁଣି ସାରିଛନ୍ତି ଏବଂ ସବୁଆଡ଼େ ଏହାର ପ୍ରଶଂସା ମଧ୍ୟ ଜାରି ରହିଛି। ତା ସହିତ ଏଇଟା ତ ହିନ୍ଦୀରେ ଯେଉଁ ଥିଲା, ଏଟାକୁ ସରଳ ଭାଷାରେ ସେ ହିନ୍ଦୀରେ ବିଶ୍ଳେଷଣ କରିଥିଲେ ଏବଂ ଆଗକୁ ଏଇଟା ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଆସୁଛି ଏବଂ ସେଥିପାଇଁ ମଧ୍ୟ କାମ ଆରମ୍ଭ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର କରାଯିବ ବୋଲି ମଧ୍ୟ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ତେବେ ଆମ ସହିତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଛନ୍ତି Sailendra Bharati, ଯିଏକି ହେଉଛନ୍ତି ଜଣେ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଭଜନ ଗାୟକ ତଥା ପ୍ରବଚକ। ତେବେ ପ୍ରଥମେ ତାଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରିବା କିଭଳି କେମିତି ତାଙ୍କ ମନକୁ ଆସିଲା ଯେଉଁ ଗୀତା, ଯେଉଁଟାକି ସାତଶହ ଶ୍ଲୋକ ବିଶିଷ୍ଟ ଏବଂ ଅଠର ଅଧ୍ୟାୟ ବିଶିଷ୍ଟ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଗ୍ରନ୍ଥକୁ ସରଳ ଭାଷାରେ ଲୋକମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ ସେ ଯେଉଁ ପ୍ରୟାସଟି କଲେ, କେମିତି କ'ଣ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ସେ ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରିବା। शैलेंद्र जी, आपको उड़ीसा में स्वागत है और अर्गस चैनल में भी स्वागत है।
धन्यवाद, धन्यवाद। अर्गस चैनल के सभी देखने वालों को धन्यवाद।
सर, क्या सर क्या कहेंगे, कैसे ख्याल आया कि ऐसे जो अठारह अध्याय सात सौ श्लोकों को नहीं एक बड़ा ग्रंथ को ऐसे सरल भाषा में कन्वर्ट करके लोगों को के, लोगों के पास को लेने के लिए?
ये ख्याल जो आया मेरे मन में, सबसे पहले तो आप सबको जय श्री कृष्ण, जय जगन्नाथ। सुशांत जी, ये जो ख्याल आया, ये ख्याल मुझे लगता है कि सब ईश्वर की कृपा होती है तभी आता है। भगवान ने शायद मुझे चुन लिया होगा, मन में मेरे कुछ अंदर से कुछ उलझने थीं कि ये जो चीज़ें हैं जो मुझे नहीं समझ में आ रही हैं, तो मेरे जैसे और भी बहुत सारे भाई बहन होंगे जिनको ये समझ नहीं आ रही होगी, तो वो इस चीज़ से वंचित रह जाते हैं कि ये तो भगवान की वाणी है। भगवान ने स्वयं अपने मुखारविंद से ये वाणी कही, जिसे हम भगवत गीता के रूप में जानते हैं और जिसे अठारह अध्यायों में और सात सौ श्लोकों में हमारे समक्ष प्रस्तुत किया गया।
तो मन में था कि मैं इसका सरलीकरण करूं, इसको और ज़्यादा सरल बनाऊं। और सरल भी वैसे तो लोगों ने इसका ट्रांसलेशन किया हुआ है, बहुत सारे लोगों ने काम किया है, परंतु मुझे लगा मैं इसमें एक अलग से ये कर सकता हूं कि इसे आज की जनता के लिए, आज के भाव से मैं कैसे उनको, उनको समझाऊं, खास करके मेरी यंग जनरेशन को, कि जो उस लैंग्वेज का उपयोग करूं जिस, इसमें, जिससे वो लोग इससे कनेक्ट हो सकें और उनका जीवन बदल सकें। और ये भगवान की कृपा है, हो गया।
सर, आम आम लोगों को गीता और गीता के महत्व के बारे में जानना सर कितना जरूरी है?
गीता जीवन है और जीवन के साथ साथ में जीवन जीने की कला है। और यदि आपके हाथ में जीवन आ जाए, आपका ही अपना जीवन आपको सामने नजर आ जाए और साथ ही साथ में उसे कैसे जिया जाए अगर कोई आपको बता दे, जो कि आपके हाथों में बहुत आसानी से मिला हुआ है, परंतु कुछ वजह से आप या तो उसे निगलेक्ट कर रहे हैं या आप उसे, उसे समझ नहीं पा रहे हैं या समझना नहीं चाहते हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि मैं अपनी तरफ से प्रयास करूं, जैसे बहुत सारे लोगों ने किया हुआ है, कि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये समझ में आए। बस मेरा इतना सही मकसद था।
सर, कुछ लोग ऐसे बताते हैं कि अगर आप गीता का पहला श्लोक और आखिरी श्लोक याद रख रख दिया तो आप गीता के सारे एक मतलब समझ जाएंगे, ऐसे कुछ आपके मन में है?
ऐसा है कि जिन्होंने कहा है वो अपने हिसाब से सही कहा होगा। मैं इसे कुछ इस दृष्टि से देखता हूं कि जीवन जो है उसका पहला पन्ना है हमारा जन्म और आखिरी पन्ना है मृत्यु, परंतु उसके बीच के जितने भी पन्ने हैं वो बीच में हमारे अपने कर्म हैं कि हम उस जीवन और मृत्यु के बीच में जितने भी पन्ने हैं वो हम खुद लिखते हैं, हमारे कर्मों से वो सारे पन्ने लिखे जाते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको पहला श्लोक और आखिरी श्लोक के, अ, उसमें न जा कर के गीता के एक-एक श्लोक को पढ़ना चाहिए और उसके भाव को और उसके अर्थ को और उसके संदेश को अपने जीवन में उतारना चाहिए।
सर, युद्ध से पहले आपको याद होगा सर, जब सामने मतलब अपनों को देखा था अर्जुन, उसके बाद गांडीव फेंक दिया था, इसलिए भगवान ने उनको गीता मतलब सम, समझाया, वो उसके बाद युद्ध के लिए तैयार हो गया। सर, अर्जुन मतलब अर्जुन के जीवन जिंदगी में इस गीता का इम्पैक्ट आप कैसे देख रहे हैं?
मैं अर्जुन को एक आम आदमी की तरह देख रहा हूं। मैं अर्जुन को एक योद्धा के रूप में बाद में देखता हूं, परंतु मैं एक उस व्यक्ति के रूप में देखता हूं जो सामने जैसे ही उसके अपने लोग आ जाते हैं तो वो भावुक हो रहा है, उसके अंदर इमोशन कूट कूट के भर के आ जाते हैं और वो इतने ज़्यादा बहते हैं कि वो उनके प्रति एक शब्द, उनके प्रति कुछ भी बुरा न सोचना, अच्छा न सोचना वगैरह वगैरह बहुत सारे उसके अंदर भाव जागृत होते हैं। उन्हीं भावों को जब वो विवश होकर के जब हथियार डाल देता है, तब भगवान कृष्ण उसे प्रैक्टिकल, उसे बातें समझाते हैं कि भाई ये जो तुम कर रहे हो ये समय की मांग नहीं है, समय की मांग कुछ और है। इस समय में तुम्हें जो करना चाहिए, जो तुम्हारा कर्म है, जो तुम्हारा धर्म है, तुम्हारा फर्ज है, उसको अदा करो। तो यहाँ से ये जीवन शुरू होता है। इसी तरह हमें भी अपने जीवन में करना चाहिए कि हम भी अपने जीवन में अर्जुन की तरह विवश हो जाते हैं। जब जब भी हमारे ऊपर कोई भी विकट परिस्थिति आती है तो हम लोग बड़े परेशान हो जाते हैं और उन चीज़ों को अपने दिमाग में लेकर के इतने उसके बारे में सोच करके बैठ जाते हैं कि अब क्या होगा। परंतु कुछ होगा या नहीं होगा ये तो ईश्वर के हाथ की बात है। तो जो भी होगा तेरी मर्जी से होगा। तूने मुझे ये काम दिया है, तूने मुझे ये आज्ञा दी है, मैं इस काम को करता हूं।
सर, और कुछ लोग ऐसे बोलते हैं कि गीता में सब कुछ है।
जी।
आपसे जानना चाहता हूँ इसमें क्या है कि सब लोग को उसके बारे में जानना चाहिए।
पहली बात तो यह है कि गीता में क्या नहीं है। गीता में धर्म है, गीता में विज्ञान है, गीता में ज्ञान है। गीता के अंदर आपको व्यवसाय कैसे करना, समाज में कैसे रहना, परिवार में कैसे रहना, आपको अपने जीवन में किस तरीके से आध्यात्म को ईश्वर की कृपा से अपने जीवन में लाना चाहिए, ऐसी अनगिनत चीज़ें हैं। अगर आप गिनने जाएं तो संख्या बल जो है वो बहुत बढ़ जाएगा कि कौन-कौन से इसके बेनिफिट्स हैं। और ये सारी चीज़ें आपको गीता सिखाती हैं। तो मुझे लगता है कि आपको गीता पढ़नी, सुननी ज़रूर चाहिए।
सर, आज का जनरेशन को क्या बोलना चाहेंगे जो कि ऐसे जो गीता, महाभारत ऐसे धर्मग्रंथ से दूर भाग रहे हैं?
नहीं, मुझे लगता है कि वो दूर नहीं भाग रहे हैं, वो थोड़े से आ, उनको इस बारे में बताया नहीं गया है, या अगर बताया गया है तो ठीक ढंग से नहीं बताया गया है। और वही काम तो हम कर रहे हैं। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि उन तक भगवत गीता जो है वो सही मायने में, सही तरीके से, सरल भाषा में उन तक पहुंचेगी। तो कहीं ना कहीं उनको लुभाने के लिए ही हमने कुछ अलग-अलग भाषाओं का, तरीकों का प्रयोग किया है। अल्टीमेटली हमारा मकसद, हमारा एम तो यही है कि भगवान कृष्ण की वाणी भगवत गीता जो है वो आप सुने और देखें, जिससे आप अपने जीवन को सुधार सकें, बना सकें और जीवन में वो अंतिम जो आपका जो मकसद है वो आप पा सकें।
सर, फिलहाल तो सिक्स करोड़ से ज़्यादा लोग आप जो सिक्सटी सिक्स मिलियन लोग देख रहे हैं।
66 मिलियन।
सर, कैसा रिस्पॉन्स आ रहा है? कोई कुछ आपको कॉल करके ऐसे बता रहा है कि वो अच्छा है, अगर और कोई भाषा में कन्वर्ट हो सकता है तो अच्छा होगा?
ये तो अनगिनत, अगर आप जाएं Youtube पर तो बहुत सारे संदेशों में उन्होंने ये लिखा है कि इसे आप इस भाषा में बनाएं, उस भाषा में बनाएं। और ऐसे ऐसे फ़ोन कॉल्स आते हैं, रात के आधी रात को भी आते हैं, दिन में भी आते हैं, कभी दो दिन में, कभी एक दिन में। फ़ोन लगातार बजते रहते हैं और उसमें उनका भाव जो होता है वो यही होता है कि आपने इस भगवत गीता की वजह से हमारा जीवन बदल दिया। और ये मुझे आपको टीवी पर, चैनल पर मैं बैठा हूँ इसलिए बोलने की आवश्यकता नहीं है। आप Youtube पर जाएं, भगवत गीता बाय Sailendra Bharati लिखें और उसमें आप कमेंट्स में आप देखिए लगभग मोर देन थर्टी थाउजेंड कमेंट्स हैं और भी उससे ज़्यादा होंगे शायद। तो उसमें आप देखिएगा, आपको बहुत अद्भुत उसमें अनुभव हैं लोगों के।
सर, हिंदी में सरलीकरण हो चुका है, अभी उड़िया में होगा, उसके बाद और कुछ कुछ चैनल में चलने के चैनल के लिए आपका प्लानिंग है क्या?
हाँ हाँ, मुझे तो भगवान जैसे जैसे आज्ञा देंगे मैं वैसे वैसे करता रहूँगा। मेरा मन है इसे इंटरनेशनल लैंग्वेज में भी करूँगा और, और दूसरी भाषा के लिए भी लोग अगर मेरे पास आएंगे तो I am always open for it, क्योंकि ये तो भगवान की वाणी है, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे।
सर, आप फिलहाल उड़ीसा में हैं, उड़ीसा और उड़ीसा के लोगों के बारे में आपका क्या ख्याल है और जब भी मिलते हैं उड़ीसा के लोगों के साथ आपको कैसा लगता है?
जी। सबसे पहले तो मैं उड़ीसा और उड़ीसा के लोगों को हृदय से बहुत बहुत नमस्कार करूँ छूँ। <laughs> तो उड़ीसा जो है वो मेरे दिल के बहुत करीब है। पिछले बीस एक सालों से मैं उड़ीसा में आ रहा हूँ, ख़ास करके Bhubaneswar वगैरह में। कभी मेरे प्रोग्राम होते रहते हैं, कभी मैं रिकॉर्डिंग के लिए आता हूँ, कभी हिंदी गाता हूँ, कभी उड़िया गाता हूँ। आप लोग जैसे कुछ लोग होते हैं वो मुझे सिखाते हैं, मैं गाता रहता हूँ। तो यहाँ के जो लोग हैं, सबसे बड़ी बात है कि यहाँ के लोगों में मेरा अपना अनुभव है, ईगोलेस हैं and they are full of love. तो मुझे ये चीज़ बहुत प्रभावित करती है, इसलिए मेरा मन बार बार उड़ीसा के इस द्वार पर, खास करके जगन्नाथ जी के द्वार पर आने का मन करता रहता है, क्योंकि एक तो भक्ति की भक्ति हो जाती है और कुछ ऐसे प्रेमी लोगों को मिलने का भी अवसर मिल जाता है।
सर, कुछ उड़िया भजन आपके मुंह से सुनना चाहूँगा।
उड़िया देखिए भजन मुझे अभी फ़िलहाल तो याद नहीं है, लेकिन एक मैंने शिरडी साईं बाबा का एक मैंने भजन गाया था, लेकिन उसकी एक लाइन जो है मैंने बड़ी मुश्किल से मुझे कभी-कभी याद आ जाती है, क्योंकि मैं थोड़ा देख के गाता हूँ। मोते भाव दियो मोते भक्ति दियो, भाव दियो मोते भक्ति दियो, ते दारा दादा दरे दारा, ऐसे करके कुछ एक गाना है, लेकिन मैं क्षमा चाहता हूँ, ये Youtube पर ये आपको गाना मिल जाएगा।
सर, हिंदी का एक भजन सुनना चाहूँगा जो आपको अच्छा लगता है।
हाँ हाँ जी जी, बहुत ही अच्छा भगत है, भजन है ये, जिसमें हम ये कहते हैं कि कौन कहते हैं भगवान आते नहीं, कौन कहते जगन्नाथ आते नहीं, हम मीरा की तरह बुलाते नहीं, हम मीरा की तरह बुलाते नहीं। अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरम, अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरम, अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरम।
आपका फैमिली के सारे लोग ऐसे माइथोलॉजिकल सीरीज या मूवी या मतलब सीरियल में काम कर रहे हैं, इसीलिए कि आपको इस तरफ खींच ले खींच लिया क्या?
बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। मैं आज अगर संगीत के क्षेत्र में हूँ और अगर ईश्वर का नाम ले रहा हूँ तो उसमें सबसे बड़ा योगदान ईश्वर की कृपा से मैंने ऐसे घर में जन्म लिया जहाँ एक बड़े महान गायक कलाकार मेरे पिता के रूप में, मेरे गुरु के रूप में थे, पंडित श्री आनंद कुमार सी। आपने उनका जो टाइटल सॉन्ग है वो आपने अवश्य सुना होगा। उन्होंने फिल्मों में बहुत सारे गाने गाए, सभी लेजेंड्स के साथ में काम किया उन्होंने, लेकिन मैं उनका परिचय आपको दे देता हूँ। टीवी सीरियल रामायण में जो शीर्षक गीत आप सुनते थे, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी, ये मेरे पिताजी का गाया हुआ था। जी जी, thank you,
बहुत बहुत धन्यवाद सर, हम आपको बहुत सारा शुभकामना है आपका नेक्स्ट प्रोजेक्ट के लिए।
thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
ଶୁଣୁଥିଲେ ଆପଣ ଶୈଳେନ୍ଦ୍ର ଭାରତୀଜୀଙ୍କ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ବେଶ ଉତ୍ସାହିତ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଆଗର ଆଗକୁ ଯେଉଁ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ, ବିଶେଷ କରି ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଯେଉଁ ରହିଛି ଭଗବତ ଗୀତା, ତାହାକୁ ସେ ସରଳ ଭାଷାରେ ବୁଝେଇକି ଗୋଟେ ହିନ୍ଦୀରେ କନଭର୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଗୋଟେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ସେଇଟା ଛାଡ଼ିଛନ୍ତି ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ପାଖାପାଖି ବହୁ ସଂଖ୍ୟାରେ ଲୋକ ତାକୁ ଦେଖି ସାରିଲେଣି ଏବଂ ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ତାଙ୍କୁ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି, ଯାହାକି ସେ କିଛି ସମୟ ପୂର୍ବରୁ ତାଙ୍କ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାରେ କହିଥିଲେ। ଏବଂ ଧୀରେ ଧୀରେ ଏଭଳି ଭାବେ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଜାରି ରହିଛି, ଲୋକମାନଙ୍କ ମନରେ ଭଗବତ ଭାବନା ପ୍ରତି ଆଗ୍ରହ ବଢ଼ୁଥିବା କଥା ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି। ଏବେ ତ ସେ ଆଗକୁ ଏଇ ଯେଉଁଟା ହିନ୍ଦୀରେ ସେ କରିଥିଲେ ସରଳୀକରଣ, ସେଇଟା ଓଡ଼ିଆରେ କରିବେ ଏବଂ ଆଗକୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରୟାସ କରିବେ କି ଅନ୍ୟ ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ କରିବା ପାଇଁ। ତେବେ ଆମେ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇବା, ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଆଗକୁ ସେ ଏଇଟାକୁ ଓଡ଼ିଆରେ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଏହାଦ୍ୱାରା ମଧ୍ୟ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କ ଉପରେ ବହୁତ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ ବୋଲି ସେ ମଧ୍ୟ ଆଶା ରଖିଛନ୍ତି। ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ଦେବେନ୍ଦ୍ରଙ୍କ ସହ ସୁଶାନ୍ତ ସାହୁଙ୍କ ରିପୋର୍ଟ, Argus News।